नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का पाल मिश्ठी गया जैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि अगर आपके हाथ में अलोकिक सक्ती दिब भी सक्ती होती है तो ऐसे लोग जिवन में आने वाली घटनाओं का पहले ही आवास हो जाता है तो द लोचक जानकारी मिलने वाली है और इसके पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्क्राइब से नहीं किया है किर्पया चैनल को सब्क्राइब आउस कर ले और यब इसे अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक आउस कर ले आई अपने हाथ की तीन मुख ल मस्तिक रेखा हमारे मन के विचारों के वारी में बताती है और इसी प्रकार से हमारी हिर्दे रेखा हमारे प्रेम विवहार के वारी में बताती है सबसे पहले आज हमने अलोकिक सक्ति की बात की है दिब्ब सक्ति की बात की है अगर दिब्ब की बात करते हैं तो आपके भूत और भविस्त की चीजे बताने में ऐसे लोग सब्चम होते हैं अगर आप देखेंगे तो कई लोग ऐसे होते हैं लाइब जीवन में जो कि पिछले कर्मों के आधार पे इनको ये साइन प्राप्त होती है और वो अपने जीवन में सारी घटनाओं को पहले ही देख लेते हैं और लोगों की भविस्त बानियां करते हुए आपने देखा हो इसे सनी का मौंड है अगर सनी का परवत परवत दबा होता है और ये सनी का परवत यहां पे होता है ये सनी का परवत है अगर इस एरिया में सनी का परवत दब जाता है तो इसे लोग लाइफ में अपने कहलों के तरह क्या करज़ा चड़ जाता है जीवन में लोन अधिक पे करना पड़ता है अगर ये सनी का मौनट अपजाता है तो लेकिन अगर इसी साइन के उपर इस परवत के उपर यहां पे एक फीश शाइन बनती हो और इनी साइन करमाथी जादू की तरह होती है जिवन में लोगों को जो बोलते है वो सच होता है और ऐसे लोग जिवन में ये जितनी बड़ी साइन होंगी उतना अधिक फल प्राप्त करवाती है और यही साइन अगर आपके फिट लाइन को मिला कर बने तो ऐसे लोग अपने जिवन में अधिक पैसा कमाते हैं लेकिन उनको एकसर साइज करवाती है मिहनत करवाती है और मिहनत के आधार पी उनको ये फल प्राप्त होता है तो आहिये दिव दृष्टी की बात है ऐसे लोगों की बोली हुई बाते भी सच हो जाती है और जीवर में बड़ी सी बड़ी भविस्वाणियां करते हैं और इनकी बाते सत्प्रशत सत्थ होती हैं तो दोस्तों यह रही है आज की हमारी वीडियो फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं आपका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद